तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग है उसका भाई जो फर्स्ट सेमीफाइनल मैच। अब यहाँ पे भाई जो रैंडम फाइटर्स है ना, ये मिरेकल के साथ यहाँ पर सेमीफाइनल में पहुंचे। किटारा केसी लास्ट के तीन मैच लगातार हारी है और ये भाई लास्ट के पांच मैच लगातार जीते और वो भी अच्छे खासे मार्जिन से जीते हैं, ठीक है। तो इसीलिए भाई अब ये आ चुके हैं सेमीफाइनल में और इनका मैच होने वाला है टेबल टॉपर से, ठीक है। यहां पर अगर बात करें शार्क्स कबड्डी जायंट्स के पास ऐसे बहुत प्लेयर है जो भाई अकेले दम पर मैच जिता सकते हैं। सेम टाइम पर रैंडम फाइटर्स के पास भी दो से तीन ऐसे प्लेयर्स है जो अकेले दम पर मैच जिता सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखोगे तो आपको सारी चीजें धीरे धीरे बिल्कुल क्लियरली आपको समझा के जाऊंगा। बस वीडियो अगर आप देखने आ गए हो ना तो एंड तक देखकर जाइएगा और यहाँ पर कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना, अदरवाइज इसमें आपका ही लॉस होने वाला है। लेकिन अगर आप कंप्लीट देखते हो ना तो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट भी आपका ही होने वाला है, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। बहुत बड़ा मैच है दोनों टीम्स के लिए और सेम टाइम पर हमारे लिए भी यहाँ पर यह मैच काफी अच्छा प्रॉफिट वाला हो सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा, यहाँ पर अट्ठारह लाख रुपए की ग्रैंड लीग लगी हुई है। इस जीएल कॉन्टेस्ट के लिए भाई मैं आपको छह टीम प्रोवाइड करवाने वाला हूं। कहां पर? हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया ना मेरे भाई तो सच में आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, ज्वाइन कर लीजिएगा भाई। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में जाकर ज्वाइन कीजिएगा। क्यों? क्योंकि छह ग्रैंड लीग की टीम प्लस स्मॉल लीग की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अब अगर बात करें भाई टेलीग्राम की तो यहां पर आप देख सकते हो वन साइडेड विनिंग आपको लगातार करवा रहा हूं, सिंगल हैंडेडली आपको विनिंग करवा रहा हूं हर मैच की। भाई यहां पर आप ऊपर चलोगे तो देखिए छह जीएल की टीम भी प्रोवाइड करवा रहा हूं। स्मॉल लीग की बात करें तो स्मॉल लीग में आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप लगातार करवा के दे रहा हूं, इससे ज्यादा भाई और क्या ही चाहिए, ठीक है। यहां पर आप देखिए कोई सिंगल कॉन्टेस्ट ऐसा नहीं है जिसमें हमारा लॉस हो रहा हो, लगातार अल्ट्रा क्लीन स्वीप आपको लगवा करवा के दे रहा हूं, तो इससे ज्यादा और क्या ही चाहिए भाई, है ना। अब अगर बात करें भाई यहां पर टीम की तो चलिए भाई मैं आपको दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन बताता हूं, उसके बाद भाई आपको टीम बना के दिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट भाई अभी मैं टेलीग्राम चैनल आपको दिखा रहा हूं और यही टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपकी विनिंग हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, तो बस आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए भाई अब सीधा चलते हैं आपको देखकर ड्रीम इलेवन पर, वहां पर दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन देखेंगे और वहां पर भाई आपको टीम बना के दिखाने वाला हूं मैं स्मॉल लीग की। तो यहाँ पर भाई अगर बात करें स्टार्टिंग सेवन की तो सबसे पहले शार्क्स कबड्डी जायंट्स से स्टार्ट करते हैं क्योंकि स्ट्रॉन्ग टीम यही है। ई बुसुलवा ये बंदा ऐसा है जो हर मैच में आपको परफॉर्मेंस देता दिखेगा, हर मैच में जब भी खेला है अच्छा ही खेला और बहुत ही शानदार खेला। लास्ट मैच में तो कमाल कर दिया, आठ टैकल चौदह टच पॉइंट चार बोनस पॉइंट, बहुत ही शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। एम बिनकोता प्लेयर अच्छा है लेकिन भाई काफ़ी मैचेस मिस करके आ रहे हैं, तो अगर खेलता तो इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन नहीं खेलता तो भाई उतना ही खराब भी आपके लिए हो सकता है। तो खेलता है तो मस्ट टॉपिक रहेगा, अदरवाइज इजीली ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एम वालू सिम्बी लास्ट मैच में अगेन कमाल परफॉर्मेंस है, यहाँ पर आप देखिए सात टच पॉइंट छह टैकल, बहुत ही शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा जे नामुतेते, जे नामुतेते ऐसा मतलब अंडररेटेड प्लेयर है जिसको काफी कम लोग लेकर आएंगे, लेकिन परफॉर्मेंस देने का ये भी उतना ही बड़ा दावेदार रहेगा। अपने दिन पर भाई सबसे ज्यादा पॉइंट्स लेकर जाने वाला प्लेयर होता है ये, ठीक है। तो आपकी टीम में एक डिफरेंशियल पिक के तौर पर या लो सिलेक्शन प्लेयर के तौर पर बहुत बड़ा कमाल कर सकता है, तो जरूर ट्राई कीजिएगा। एक टीम में तो आप इसे ग्रैंड लीग में भी कैप्टन रखिएगा। ग्रैंड लीग की भी मैं आपको छह टीम टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवाने वाला हूं लाइनअप्स आउट होने के बाद, तो ग्रैंड लीग अगर आपको चाहिए तो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा टी काकीटो की बात करें, जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखेंगे, इनकी तरफ से एम वैनकेंडा दिखेंगे जो लगातार अब अच्छा कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए हर मैच में बंदे ने परफॉर्मेंस दी हुई है, ठीक है, बहुत ही शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट ट्राई कीजिएगा। एम अबोने की बात करें, जीएल मिनी जीएल में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन बड़े मैच में परफॉर्मेंस देने के लिए जाना जाता है। लास्ट के कुछ सीजन में भी ऐसा ही किया था और अब भी कर सकता है, तो इन्हें आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी रख सकते हो। ओ तुमुसिमे की बात करें तो ये भी भाई लगातार ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहा है, इनको भी आप अपनी टीम में चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बहुत ही शानदार प्लेयर है, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगा। बात करें इनके अलावा रेडिंग की तो एन किगोजी, यहां से यही एकमात्र ऐसा प्लेयर है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और लास्ट मैच में इसने ही विनिंग करवाई थी भाई हमारी, यहाँ पर आपको याद होगा इन्हें हमने अपनी टीम में लिया था और सिर्फ सत्रह परसेंट सिलेक्शन के साथ ही आए थे, वन साइडेड विनिंग करवा के गए थे। अब अगर बात करें इसके अलावा ई सेंतोको की तो इनकी इनको आप सिर्फ जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, ठीक है। सामने वाली टीम की तरफ चलते हैं, यहाँ पर रैंडम फाइटर्स की टीम दिखेगी जो काफी मिरेकली यहाँ पर भाई आई है। और यहाँ पर अब बात करें तो डब्ल्यू स्टीवन का रोल काफी बड़ा हो जाता है। अगर आ, मतलब इनकी टीम को आगे जाना है या जीतना है ना तो डब्ल्यू स्टीवन के दम पर ही जीत पाएंगे। बहुत ही शानदार प्लेयर है, वन साइडेड विनिंग करवा देता है अकेले मैच में, सिंगल मैच में यहाँ पर तीन सौ छियासी पॉइंट, चार सौ तिरपन पॉइंट, और ये तो कुछ भी नहीं है भाई। यहाँ पर आप देखो पाँच सौ इक्यावन पॉइंट एक एक मैच में निकाल कर दे रहा है, यानी कि अपनी टीम को साठ से सत्तर सत्तर पॉइंट अकेला बंदा दे रहा है यार, और क्या ही चाहिए। बहुत ही शानदार प्लेयर है, सीवीसी का अच्छा खासा दावेदार रहेगा। इसके अलावा अगर बात करें ए वाला किरा की, लास्ट मैच में कंप्लीटली फ्लॉप रहा है, लेकिन उससे पहले वाले मैच में अच्छी खासी परफॉर्मेंस देकर आ रहा है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि भाई यहाँ पर do and die matches रहेंगे। ए असाली की बात करें, इन्हें भी आप अपनी टीम में रख सकते हो। लास्ट मैच में जीएल में अच्छी खासी रैंक दिलवा कर आया है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ दस पॉइंट अकेले दम पर बंदे ने निकाल कर दिए, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी थी, ठीक है। अब अगर भाई यहाँ पर बात करें, एक मिनट भाई, अब अगर यहाँ से भाई बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो आर तुआल से पी बुकेन्या, इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर भाई के बेकामू, ये तीन ऐसे प्लेयर है जो आपके लिए जीएल मिनी जीएल में हर हाल में इंपॉर्टेंट रहेंगे। तीनों को आप रोटेशन में जीएल मिनी जीएल में जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि भाई ये बंदे जीएल मिनी जीएल विन करवाएंगे ही करवाएंगे। इनमें से कोई एक या दो तो चलेगा ही चलेगा, ठीक है, अगर टीम को विन करना है तो। अगर यहाँ पर रैंडम फाइटर्स जीतती है ना तो इन तीनों का बड़ा रोल रहेगा। तीनों का मतलब इन तीनों में से किन्हीं दो का या किसी एक का बहुत बड़ा रोल रहेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ आपको, ठीक है। स्मॉल लीग में हालांकि मैं ट्राई नहीं कर पाऊंगा तीनों में से किसी को भी, लेकिन जीएल मिनी जीएल में हंड्रेड परसेंट मैं ट्राई करूंगा, ठीक है। अगर यहाँ पर भाई बात करें रेडिंग सेक्शन की तो यहाँ पर बेंजामिन किबुडे आपको दिखेंगे जो लास्ट मैच में कंप्लीट फ्लॉप साबित हुए, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप देखिए लगातार सात आठ दस मैच से अच्छा कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए हर मैच से अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर ट्राई कीजिएगा। काफी लोग ड्रॉप करने का रिस्क लेंगे लेकिन आप मत लीजिएगा। जी गायम्बा की बात करें, ये बंदा लास्ट मैच में एक सौ छप्पन पॉइंट देके आ रहा है, बाईस परसेंट सिलेक्शन था, पांच टच पॉइंट, दो बोनस पॉइंट और पांच ही टैकल निकाले। जे बबोसा की बात करें, ये भी भाई रह रह के अच्छी खासी परफॉर्मेंस दे देते हैं, तो इन्हें आप जीएल मिनी जीएल में रोटेशन में जरूर ट्राई कीजिएगा। बात करते भाई स्मॉल लीग की प्रिडिक्शन टीम की, तो वो मैं आपको अभी बना के दिखाऊंगा। अभी देखिए सिर्फ मैं पांच दो का कॉम्बिनेशन बना रहा हूं in favour of Sharks Kabaddi Giants. बाकी लाइनअप्स आउट होने के बाद कुछ भी चेंजमेंट होता है, कोई भी अपडेट आती है, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर ही आपको दी जाएगी। टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। यहाँ से अगर बात करें तो अभी के लिए मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ डब्ल्यू स्टीवन को, ई बुसुलवा को, इसके अलावा भाई यहाँ से मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ जे नामू तेते को। बात करेंगे रेडिंग ऑलराउंडर सेक्शन की तो एम वेंडेका को अपनी टीम में रखेंगे और इसके अलावा एम अबोन्या को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से अगर बात करें भाई रेडिंग सेक्शन की तो यहाँ पर बेंजामिन किबुडे को मैं अपनी टीम में रखूंगा और एन किगोजी को अपनी टीम में रखूंगा। अब जो एक्सचेंज आप कर सकते हो, जे नामुतेते की जगह अगर एम बिनकोता खेलता है तो आप इसे ट्राई कीजिएगा, अगर ये नहीं भी खेलता तो भी आप अगर सेफ जाना चाहो तो मार्विन वालू सिम्बी को ट्राई कीजिएगा, बट मैं अभी के लिए जे नामुतेते के साथ ही जाने वाला हूँ। कैप्टनसी की बात करें, कोई भी डाउट नहीं है, कोई भी संशय नहीं है दिमाग में या मन में, सिर्फ हमारा कैप्टन रहेगा एम वेंडे का। वीसी की अगर बात करें तो अभी के लिए मैं जा रहा हूं डब्ल्यू स्टीवन के साथ, लेकिन अगर एम बिनकोता खेलता है, एम बिनकोता अगर खेलता है तो भाई आपके लिए डब्ल्यू स्टीवन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीसी वो हो जाएगा, फिर आप उसे अपनी टीम में एज ए वीसी लेकर जा सकते हो, ठीक है। टीम प्रीव्यू की अगर बात करें तो टीम आपके सामने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, कोई भी चेंजमेंट होता है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर आपको दी जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया ना तो ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी है।
अभी के अभी जाकर ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। अब चलिए भाई यहाँ से बात करते हैं टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करना है। तो देखिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में लिंक है, सर्च करके ज्वाइन मत कीजिएगा भाई। क्यों? क्योंकि सर्च करके ज्वाइन करोगे तो मेरे नाम पर दुनिया भर के फेक चैनल बने हुए, आप किसी फेक चैनल पर फंस जाओगे, फिर बाद में आके मेरे को बोलोगे कि भाई हमारे साथ स्कैम हो गया। तो मैं इसीलिए बोल रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन और वीडियो के फर्स्ट कमेंट वाले लिंक से ज्वाइन कीजिएगा। टीम आपने सेव कर ली होगी, नहीं सेव की है तो भाई यहाँ से आप टीम सेव कर लीजिएगा, मैं आपको टीम दिखा देता हूँ। कोई भी चेंजमेंट होता है तो इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर मिलेगी, प्लस छह ग्रैंड लीग की टीम भी मिलेगी। तो उम्मीद है आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया होगा। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर छह ग्रैंड लीग की टीम प्लस स्मॉल लीग की फाइनल टीम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।